नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Xiaomi Redmi 10A vs Moto E32s का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Redmi 10A में 6.49 इंच जबकि E32s में 6.45 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Redmi 10A से कम है। विड्थ की बात करें तो Redmi 10A में 3.03 इंच जबकि E32s में 2.95 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Redmi 10A से कम है। बात करें थिकनेस की तो Redmi 10A में 0.35 इंच जबकि E32s में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Redmi 10A में 194 ग्राम्स जबकि E32s में 185 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Redmi 10A में 6.53 इंचेस जबकि E32s में 6.5 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही 720 बाई 1600 मिलता है। Screen to body ratio Redmi 10A में 81.08% जबकि E32s में 83.09% मिलता है। बात करें PPI density की तो Redmi 10A में 269 पिक्सेल प्रति इंच जबकि E32s में 270 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Redmi 10A में एक कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है, और E32s की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, मैक्रो कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं।
GPU दोनों फ़ोन में सेम ही पावर GE 8320 देखने को मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Redmi 10A में MediaTek Helio G25 और E32s में MediaTek Helio G37 मिलता है। बात करें रैम की तो Redmi 10A में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 3 GB 4 GB की रैम मिलती है, जबकि E32s में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Redmi 10A में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 32 GB 64 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि E32s में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 64 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Redmi 10A में अप टू 512 GB जबकि E32s में अप टू 1 TB है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Redmi 10A में Android V11 जबकि E32s में Android V12 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Redmi 10A में 3 कलर्स जबकि E32s में 2 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Redmi 10A में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें कि 3 GB RAM 32 GB storage के साथ 8499 रुपीस, 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 9499 रुपीस में मिलता है। और बात करें E32s की तो उसमें एक ही वेरिएंट मिलता है, जो कि 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 9999 रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Xiaomi Redmi 10A में 7 फ़ायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Moto E32s की तो उसमें 6 फ़ायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में E32s आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में E32s आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Oppo A16 है, दूसरा Infinix Note 11 है, तीसरा Xiaomi Redmi 10 Prime है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme Narzo 50A है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।